नमस्कार, मेरा नाम अंशिता है और आप देख रहे हैं Article19 India. कोर्ट ने फिल्म मेकर विवेक अग्निहोत्री की सारी हेकड़ी निकाल कर रख दी है। दुनिया जहान की शेखियां बघारने वाला विवेक अग्निहोत्री भीगी बिल्ली बना हुआ था। उसके मुंह से बोली नहीं निकल रही थी। उसे न केवल सिर झुकाकर कोर्ट के सामने पेश होना ही पड़ा, बल्कि नजरें झुकाकर भी रखनी पड़ी। द कश्मीरी फाइल्स बनाकर विवेक अग्निहोत्री कुछ ज्यादा ही हवा में उड़ रहे थे। उन्होंने भीमा कोरेगांव के मामले में एक फैसले को लेकर जज पर पक्षपाती होने का आरोप लगा डाला था। उनकी इन हरकतों पर जब कोर्ट की नजर पड़ी तो कहा हाजिर हो। दलील दी कि हमने तो माफी मांग ली है। माफी मांगकर सोच रहे थे कि बहुत उदारता का परिचय दिया है, लेकिन कोर्ट ने कह दिया कि ऐसा ही ट्वीट ट्वीट मत खेलो, दुनिया को दिखाने के लिए माफी मत मांगो, माफी मांगनी है तो कोर्ट आओ और लिखकर मांगो। जिसके बाद अग्निहोत्री को दिल्ली हाईकोर्ट में पेश होकर बिना शर्त माफी मांगनी पड़ी। आपको बता दें कि ये कोई आज का मामला नहीं है, ये मामला है अक्टूबर 2018 का, जब विवेक अग्निहोत्री ने एक के बाद एक कई ट्वीट करके दिल्ली हाईकोर्ट के जज एस मुरलीधर पर पक्षपात करने का आरोप लगाया था। आपको याद होगा अक्टूबर 2018 में हाईकोर्ट के जज एस मुरलीधर के नेतृत्व वाली एक खंडपीठ ने भीमा कोरेगांव मामले में गौतम नवलखा के हाउस अरेस्ट और ट्रांजिट रिमांड का कैंसिल कर दिया था, जिस पर विवेक अग्निहोत्री ने जस्टिस एस मुरलीधर पर गौतम नवलखा को राहत देने और पक्षपात करने का आरोप लगाया था। इतना ही नहीं, विवेक अग्निहोत्री ने विवादित कमेंट करते हुए लिखा था कि जस्टिस एस मुरलीधर की पत्नी उषा रामनाथन गौतम नवलखा की करीबी दोस्त हैं और इस फैसले के पीछे इसी का असर है। विवेक अग्निहोत्री के इस ट्वीट पर विवाद खड़ा हो गया था। हाईकोर्ट ने खुद इसका संज्ञान लेकर आपराधिक अवमानना का मामला दर्ज किया था। बता दें कि जस्टिस एस मुरलीधर 2006 से 2020 तक दिल्ली हाईकोर्ट के जज रहे थे। फिलहाल वो ओडिशा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। विवेक के खिलाफ अवमानना का मामला दर्ज हुआ तो विवेक डर गए और मामले पर मिट्टी डालने की कोशिश करते हुए उन्होंने ट्वीट कर दिखावटी माफी मांग ली। उन्हें लगा ट्वीट पर माफी मांगने से बात बन जाएगी, लेकिन विवेक अग्निहोत्री का ऐसा सोचना गलत था, क्योंकि ट्वीट पर माफी मांगना उन्हें भारी पड़ गया और दिसंबर 2022 में कोर्ट ने उन्हें अदालत में उपस्थित रहने का निर्देश दे दिया। कोर्ट की अवमानना होने पर अग्निहोत्री ने उन ट्वीट्स को डिलीट कर दिया था, जिसके बाद 16 मार्च को हुई सुनवाई में कोर्ट ने उन्हें पेश होने का आदेश दिया था। कोर्ट ने स्टेटमेंट जारी करते हुए कहा था, हम उन्हें पेश होने के लिए कह रहे हैं क्योंकि वो कोर्ट की अवमानना कर रहे हैं। उन्हें पर्सनली पछतावा करने में दिक्कत क्यों आ रही है? पछतावा किसी एक हलफनामे के जरिए व्यक्त नहीं किया जा सकता। कोर्ट ने इसके बाद उन्हें 10 अप्रैल को पेश होने का आदेश दिया और जब विवेक की कोई चालाकी नहीं चली तो उन्हें कोर्ट के सामने पेश होना ही पड़ा और हाथ जोड़कर सिर झुकाकर बिना शर्त माफी मांगनी पड़ी। इसके साथ ही विवेक ने कहा कि वो न्यायपालिका बहुत सम्मान करते हैं। विवेक अग्निहोत्री अपनी फिल्म कश्मीरी फाइल्स के अलावा अपने विवादास्पद बयानों के लिए भी जाने जाते हैं, लेकिन इस बार कोर्ट ने उन्हें बता दिया कि यहां उनकी हेकड़ी नहीं चलेगी और नतीजा सबके सामने है। विवेक को कोर्ट के सामने पेश होकर माफी मांगनी पड़ी। इसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट के जस्टिस सिद्धार्थ मृदुल और जस्टिस विकास महाजन की अदालत ने विवेक को बरी कर दिया। साथ ही चेतावनी भी दी कि भविष्य में ऐसा करने से पहले ध्यान रखें, अगली बार कोर्ट बख्शेगा नहीं। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और आने वाले दिनों में हम किन और मुद्दों पर वीडियोस बनाएं ये भी बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19 India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।